Good morning students, I hope you are good and healthy. Welcome to the daily current affair oriented classes with Siddhi Pariksha. So I hope आपके डेज अच्छे जा रहे हो, साथ के साथ आपकी जो जीके की प्रिपरेशन है वो अच्छी चल रही है। हाँ, और इसी के साथ देख लेते हैं कि आज के कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं हमारे। सो, क्लास की शुरुआत करेंगे क्वेश्चन के साथ। कल हमने थ्री प्लस थ्री का फॉर्मूला किया था, तीन कॉन्सेप्ट थे, तीन वो थे, बट आज हम करेंगे टू फोर का कॉन्सेप्ट। सो बेसिकली दो क्वेश्चंस करेंगे और साथ में चार कॉन्सेप्ट लेंगे, ठीक है। सो कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी थोड़ी सी ज़्यादा करेंगे क्योंकि कुछ रिपोर्ट्स हैं अभी रिसेंट में पब्लिश हुई है और एक कंट्री भी अभी न्यूज़ में आई है। सो इन सब के बारे में देखेंगे। तो देख लेते हैं आज हमका हमारा एजेंडा क्या है। तो सबसे पहले क्वेश्चन करेंगे। सो आज के दो क्वेश्चन मैं आपको दूंगा, दोनों क्वेश्चन वो क्वेश्चन होंगे आज के जो मैंने अभी तक पढ़ा चुका हूँ मैं आपको, ठीक है। अब उनको सोल्व करने की कोशिश करेंगे, साथ के साथ मैं, मैं उनका आंसर भी आपको बताऊंगा। उसके बाद हम जाएंगे twenty five, twenty twenty five पे कि यूएन ने अभी अनाउंस किया है कि ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव जो आने वाला नेक्स्ट ईयर है वो एक इंटरनेशनल ईयर होगा किस चीज़ का। साथ के साथ में हम ये भी देखेंगे कि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री किसका इंटरनेशनल ईयर था, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर किसका इंटरनेशनल ईयर था और अभी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव किसका इंटरनेशनल ईयर होगा। उसके बाद हम देखेंगे विद्युत शक्ति के बारे में। अब इंडियन defence लाइन में ये बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है, indianarmy ने इसको बनाया है। अब इसके बारे में पढ़ेंगे कि ये आखिरकार है क्या और ये न्यूज़ में क्यों आया। सो इसका क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे कि वर्ल्ड बैंक की तरफ से बेसिकली एक वर्किंग रिपोर्ट पब्लिश हुई है। अब ये जो वर्किंग पेपर है, ये वर्किंग पेपर क्या है, किसने इसको पब्लिश किया, वर्ल्ड बैंक ने पब्लिश किया। यहाँ से क्या क्वेश्चन बन सकता है उसको हम देखेंगे और लास्ट में देखेंगे कि हमारा लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन कौन सा है, कौन सी कंट्री अभी न्यूज़ में आई है, आखिर ऐसा क्या हुआ उस कंट्री में, ठीक है। सो इसी के साथ जो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है वो आ जाता है। सो एक फिश है जो इसको बोलते हैं हम डायड्रोमस फिश। अलग अलग उस, उस फिश के अंदर बहुत सी कैटेगरीज होती हैं डिपेंडिंग अपॉन देयर माइग्रेशन, कि वो कैसे क्या कर रही है, माइग्रेट कर रही है। अब ये उसमें से एक टाइप की है। सो बेसिकली डायड्रोमस फिश है, ये अभी न्यूज़ में आई थी। न्यूज़ में क्यों आई थी अभी वो सुन लीजिए, पर पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। सो ये बता रहा है सिंपल सिंपल कि जो ये डायड्रोमस फिश है अभी जो न्यूज़ में देखी गई है, इन फिश की चार स्पेसिफिकेशन इन्होंने दी हुई है। आपको बताना है इन चारों में से कौन से रिलेट करता है इसके साथ। इस फिश पे हमने डिटेल में किया हुआ है। अब जिन्होंने नहीं भी वीडियो देखी थी पहले वाली तो वो अभी भी सुन सकते हैं ध्यान से। तो आंसर देने की कोशिश कीजिए, इतना आप सुन लीजिए ये न्यूज़ में क्यों था। सो डायड्रोमस फिश न्यूज़ में क्यों थी, क्योंकि इनके लिए एक प्रोटेक्टेड मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया बनाया गया था, मैरीन हैबिटेट एरिया बनाया गया था ओशन के अंदर जहां पे ये रहती हैं। अब वहां पे दिक्कत क्या आ गई कि बेसिकली जब इनके लिए मान लो कि मान लो आप किसी फिश के लिए कोई एक प्रोटेक्टेड एरिया बना रहे हो, बट वो फिश उस प्रोटेक्टेड एरिया में प्रेजेंट ही नहीं है, वो वहां से माइग्रेट करके किसी और जगह जा चुकी है और आप प्रोटेक्शन के लिए उस एरिया को यूज कर रहे हो, ठीक है। सो इसमें क्या आया था, डिसलोकेशन देखी गई थी, क्योंकि ये जो डायड्रोमस फिश होती है ना, इसके अंदर ऐसी ऐसी कैटेगरीज होती हैं कि अगर ये डायड्रोमस फिश एक सोल्ट वाटर में बोर्न हो रही है तो ये जब अपनी अपनी मैच्योरिटी लेवल पे पहुंचेगी, मैच्योरिटी एज पे पहुंचेगी, तो ये फ्रेश वाटर से सोल्ट वाटर में चली जाती है या फिर सोल्ट वाटर से फ्रेश वाटर में आ जाती है। इसलिए बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो रही थी ये लोकेट करने में कि इन फिश के लिए वो जो हैबिटेटेड एरिया है, वो जो कंजर्वेशन एरिया है ओशन के अंदर, वो कहाँ पे बनाया जाए, ठीक है। सो इसीलिए ये फिश आई थी न्यूज़ में और जान लेते हैं इसके बारे में, क्योंकि अभी मैं इतना सब कुछ बता चुका हूँ इसके बारे में। सो यहाँ से एक रफली आइडिया भी लग गया होगा कि बेसिकली ये क्या करती है, माइग्रेट करती है। अब ऑप्शन पढ़ लेते हैं। ऑप्शन क्या कह रहा है कि fish that remain in fresh water their entire life, अगर ये फ्रेश वाटर में ही रहती पूरी लाइफ तो इनको माइग्रेट करने की जरूरत नहीं थी, बट ये तो सबसे ज़्यादा माइग्रेट करती हैं। सो पहला ऑप्शन हो जाता है यहाँ पे गलत। उसके बाद पढ़ते हैं हम सी ऑप्शन, तो fish that live only in salt water, अगर ये सिर्फ सोल्ट वाटर में रहती तो ऑब्वियसली ये डिटेक्ट करना आसान हो जाता है कि ये कौन से सोल्ट वाटर में रह रही है, तो वहां पे भी हम क्या कर सकते थे, कंजर्वेशन एरिया, कंजर्वेशन जोन बना सकते थे, बट कंजर्वेशन जोन ही तो नहीं बना पा रहे इन फिश का, तो ये भी गलत हो जाता है। उसके बाद देखते हैं fish that do not migrate, अब वो फिश जो माइग्रेट नहीं करती, भैया जो फिश माइग्रेट ही नहीं करती तो उसके लिए तो डिसलोकेशन क्या, तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाता है। तो सिर्फ ऑप्शन नंबर बी फिट बैठता है यहाँ पे, क्योंकि आपको डायड्रोमस फिश के बारे में क्या याद रखना है, वो फिश जो बहुत ही ज़्यादा क्या करती है, मिटिगेशन दिखाती है अपनी, अपने पानी के अंदर, कभी सोल्ट वाटर से फ्रेश में चली जाएगी, फ्रेश से सोल्ट में आ जाएगी। कैटेगरी भी हम इसकी देखेंगे, बट आंसर क्या इसका है, fish that migrate between salt water and fresh water environment के बीच में। ये एक कैटेगरी की फिश है। एक और कैटेगरी की फिश आती है डायड्रोमस में, वो देख सकते हो। देखो दोनों फिश में कितना फर्क है, दोनों फिश में कितना फर्क है, पर दोनों क्या है, डायड्रोमस फिश हैं। अब जो मैंने बताया वही चीज़ मैंने यहाँ पे मेंशन की है कि रिसेंटली स्टडी ने क्या रिवील किया है कि जो मैरीन प्रोटेक्टेड एरिया है do not align with the habitat of the diadromous fish. क्यों? क्योंकि ये माइग्रेट कर रही है। अब थोड़ी सी स्पेसिफिकेशन देख लोगे तो ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। फिर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर मैं इनकी कैटेगरी बताऊं depending upon their migration, so इनको एनाड्रोमस फिश भी बोला जाता है। एनाड्रोमस क्यों बोलते हैं? एनाड्रोमस फिश कुछ फिश नहीं है बल्कि डायड्रोमस फिश फिश है। एनाड्रोमस वो होती हैं जो बोर्न करती हैं सोल्ट वाटर में, वो फिश जो सोल्ट वाटर में क्या करती हैं, बोर्न करती हैं, पर सॉरी ये वाली फिश करती है फ्रेश वाटर में बोर्न। सो बेसिकली वो फिश जो फ्रेश वाटर में बोर्न करेगी, पर जब ये इनको एग्स को ले करना होगा तो ये चली जाती है किसमें, सोल्ट वाटर में। और अगर मैं बात करूं कैटाड्रोमस फिश की, ये फिश इसका ऑपोजिट है। ये फिश क्या करेगी, सोल्ट वाटर में बोर्न करती है, मतलब जब ये पैदा होएगी तो ये सोल्ट वाटर में पैदा होती है और एग्स को ले करने के लिए कहाँ चली जाती है, ये फ्रेश वाटर में, ठीक है। सो ये चीज़ है इसके बारे में, फिश के बारे में बेसिकली, और इसको आप क्या कर सकते हो, याद रख सकते हो अपने एग्जाम के लिए। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन में। कल ही मैं आपको पढ़ा के हटा हूँ एक एक्सरसाइज के बारे में, तो इसका आंसर तो आप दे दीजिए। सिंपल सिंपल सी मैंने बताया था कि एक्सरसाइज को कैसे याद रखना है। अभी एक एक्सरसाइज न्यूज में थी जिम्बेक्स 2024, अभी जून में चली हुई है बेसिकली। इसके बारे में याद रखना कि ये एक्सरसाइज आपको बताना है कि जापान और दूसरी कौन सी कंट्री के बीच में होती है। सो जापान और दूसरी कौन सी कंट्री के बीच में होगी आपको बताना है। अब मैंने आपको इसको याद करने का तरीका भी बताया था कि जे से हो जाता है क्या मेरे पास जापान हो जाता है, एम से मैरिटाइन हो जाता है क्योंकि ये क्या एक मैरिटाइन एक्सरसाइज है और ये एक्स एक्सरसाइज हो जाता है, तो कौन सी कंट्री में होती है। अब बचा आपके पास क्या, आई बचा सिर्फ आपके पास, और आई से यहाँ पे कौन सी कंट्री है, india है। आई से क्या है, india है। So India is the right answer to the question. एक और चीज याद रखना कि जो जिम्बेक्स एक्सरसाइज होती है ये army की एक्सरसाइज नहीं होती, नेवी की नहीं होती, ये army की एक्सरसाइज नहीं होती, एयरफोर्स की एक्सरसाइज नहीं होती, ये होती है इंडियन नेवी की एक्सरसाइज। तो ये एक मैरिटाइम एक्सरसाइज है और अभी क्या है, चली हुई है। कहाँ पे चली हुई है ये, योकोसुका एक जगह का नाम है, जापान के अंदर ये चली हुई है एक्सरसाइज। सो लोकेशन बेस्ड अगर क्वेश्चन पूछ लिया तो ये एक्सरसाइज अभी कहाँ पे टेक प्लेस कर रही है, जापान में ही कर रही है। और india की तरफ से कौन पार्टिसिपेट कर रहा है इसमें, I N S Shivalik participate कर रही है, राइट। इसी के साथ चलते हैं अगले क्वेश्चन पे और देख लेते हैं करंट अफेयर। अभी यूएन ने क्या बोला है, देखो यूएन ही डिसाइड कर रही है ये, ठीक है। सो यूएन ने अभी बोला है कि 2025 एक इंटरनेशनल ईयर हम रखेंगे किसका, क्वांटम साइंस एंड टेक्नोलॉजी का। क्वेश्चन यहीं से आएगा सीधा उठ के। क्वेश्चन प्रीवियस ईयर चेक कर लो, 2023 इंटरनेशनल ईयर रखा गया था मिलेट्स का। क्वेश्चन आया, बिल्कुल आया, cds के अंदर भी वो क्वेश्चन आया, ठीक है। सो इस क्वेश्चन के आने के चांसेस हैं। अभी 2025 कौन सा इंटरनेशनल ईयर रखने वाला है, वो होगा क्वांटम साइंस एंड टेक्नोलॉजी का। सो 2024 कौन सा, अभी जो चल, अभी जो साल चल रहा है ये किसका इंटरनेशनल ईयर है वो भी हम देखेंगे, पर पहले क्वांटम साइंस का देख लेते हैं। तो आखिर यूएन ने ये डिसाइड क्यों किया? सो अभी हाल ही में क्या हुआ है कि 100 साल पूरे हो चुके हैं, कितने 100 ईयर्स पूरे हो चुके हैं क्वांटम साइंस को आए हुए। सो क्वांटम साइंस हर एक फील्ड में, मतलब क्वांटम साइंस जो है ना वो क्या करता है, पहले क्वांटम साइंस को समझिए आप, ठीक है। इसके बारे में क्वेश्चन तो एक ही बनेगा बट थोड़ा सा इसको एक स्टोरी बना के चलते हैं, राइट। सो क्वांटम साइंस होता है कि नेचर की स्टडी करना, इतनी ज़्यादा डिटेल में जाके, इतनी ज़्यादा माइनर स्केल में जाके स्टडी करना। आपको पता है कि एक एटम क्या होता है, स्मॉलेस्ट पार्टिकल, एटम के भी अंदर जाके, एटम के भी सब डिवीजन करना और उसके अंदर जाके इतने ज़्यादा छोटे छोटे पार्टिकल्स को पढ़ना, उसको हम कहते हैं क्वांटम साइंस को, ठीक है। मतलब कि एटम को भी क्या करना, बियॉन्ड एटम के भी बियॉन्ड जाके स्टडी करना। और अगर मैं डेली लाइफ की बात करूँ तो कंप्यूटर्स हम यूज कर रहे हैं, कंप्यूटर्स के अंदर भी क्वांटम साइंस यूज हुई है। हम लेजर लाइट यूज कर रहे हैं, उसके अंदर क्वांटम साइंस यूज हुई है, ठीक है। हम, हम अपने एक्सरे करवाने जाते हैं, एक्सरेज के लिए जो ये, जो ये हमारे पास एमआरआई स्कैनर होता है, इसके अंदर भी क्या यूज हुई है, बेसिकली क्वांटम साइंस यूज हुई है। सो डेली लाइफ में भी इसके बहुत एग्जाम्पल मिल जाएंगे और क्वांटम साइंस अपने हज-, 100 साल पूरे भी कर चुका है। सो इसीलिए यूएन ने डिसाइड किया कि आने वाला 2025 क्या होगा, international year of quantum science and technology होगा। इतना आपको याद रखना है एग्जाम के लिए, बात खत्म। इसी के साथ चलते हैं अगले टॉपिक पे। हम अगले टॉपिक से पहले दे पता बता दूं मैं आपको, 2023 था international year of millets. Millets के बहुत पार्ट्स टाइप्स होते हैं, ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, बट याद क्या रखना है आपको फिलहाल इसके बारे में, मिलेट्स इंटरनेशनल ईयर था 2023 का। 2025 कौन सा है? क्वांटम साइंस हो गया। सो 2024 कौन सा चला हुआ है? सो ये जानना जरूरी था आपके लिए। सो कैमेलाइट्स को बोला गया है कि इंटरनेशनल ईयर है 2024 का, एग्जाम में आ सकता है, इसको याद कर लो। एक साल अगला भी मैंने बता दिया। So international year of camelids ये कुछ नहीं होते, कैमल की ही स्पीशीज है एक, कैमल के अलग अलग टाइप्स होते हैं, सो ये कैमल के अंदर ही आते हैं। और ये है इंटरनेशनल ईयर ऑफ 2024 जो अभी चला हुआ है। इसी के साथ चलते हैं हम विद्युत शक्ति के ऊपर। सो विद्युत शक्ति क्या है? अभी हाल ही में क्या हुआ है कि indianarmy ने अपना आईओटी, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ये जनरेटर बोल लो आप इसको, ये क्या करेगा, ये आपको प्रोटेक्शन देगा, ये आपकी मैनेजमेंट करेगा, ये आपका कंट्रोल सिस्टम होगा, ये one in all internet of things जो क्या करेगा बेसिकली आईओटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जैसे हम बोलते हैं ना ओवर द एयर ट्रांसफर करता है, सो इसको किसी भी केबल की जरूरत नहीं है, ये एक जगह बैठ के चीज़ों को डिटेक्ट कर सकता है, मैसेज भेज सकता है। साथ के साथ में अगर कोई फॉल्ट आ रहा है किसी भी जनरेटर में, किसी भी मशीनरी में, उसको ये डिटेक्ट करके बता सकता है। साथ के साथ में ये, ये भी बताएगा कि बेसिकली आप इसको ठीक कैसे कर सकते हो। सो ये ऑल इन वन एक ऐसा डिवाइस बना लिया है सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए जो indianarmy के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। सो विद्युत शक्ति याद रखना एग्जाम में आया। सो ये क्या है बेसिकली, ये है इंटरनेट ऑफ थिंग्स का आईओटी है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स अनेबल क्या है, इंटीग्रेटेड जनरेटर है जो मॉनिटर भी करेगा, मैंने बताया आपको, प्रोटेक्शन भी करेगा, साथ के साथ में कंट्रोल सिस्टम है ये बेसिकली। अब इसको बनाया किसने गया, ऑब्वियसली indianarmy की बात हुई है, सो indianarmy के अंदर ही ब्रांच है इंडियन डिजाइन ब्यूरो। सो ये इंडिजीनियसली किसी की भी हेल्प नहीं ली, किसी की मदद नहीं ली, खुद इन्होंने बनाया। सो ये किसने बनाया बेसिकली army के अंदर army डिजाइन ब्यूरो ने बनाया। और इसको भी याद रखना कि इसको फिर डिस्प्ले किस टाइम पे किया गया। सो india की एक एक्सरसाइज चल रही थी, अब ये एक्सरसाइज के बारे में एक चीज बताऊंगा, उसको याद रखना। सो india की एक एक्सरसाइज चल रही थी, एक्सरसाइज भारत शक्ति। अब ये एक्सरसाइज क्या है, india अगर एक्सरसाइज परफॉर्म करता है वो तो तीन टाइप की एक्सरसाइज होती है। पहली एक्सरसाइज वो होती है जो india पार्टिसिपेट करती है किसी फॉरेन कंट्री के साथ, जैसे कि जिम्बैक्स अभी न्यूज में था जो हम पीछे क्वेश्चन में पढ़ के आ रहे हैं। दूसरी एक्सरसाइज होती है जो india पार्टिसिपेट करती है एक से ज्यादा कंट्रीज के साथ, उसको हम बोलते हैं मल्टीलेटरल एक्सरसाइज। तीसरी एक्सरसाइज होती है जो india किसी कंट्री के साथ, किसी फॉरेन कंट्री की इन्वॉल्वमेंट नहीं चाह रही, बट अपने ही साथ परफॉर्म कर रही है, अपनी ही एक, एक नेवी army आपस में आके परफॉर्म कर रही है, या फिर नेवी army और एयरफोर्स आपस में पूरी आके वो पार्टिसिपेट कर रही है, तो उसको हम बोलते हैं इंडिजीनियस एक्सरसाइज। सो india ने अपनी खुद की इंडिजीनियस एक्सरसाइज में, जिसका नाम है भारत शक्ति, उसके अंदर डिस्प्ले किया इस विद्युत शक्ति को। भारत शक्ति, शक्ति के अंदर शक्ति को ही कर दिया, सो विद्युत शक्ति। सो शक्ति से, तो शक्ति से आप क्या याद रख सकते हो, शक्ति से आप ये रक्षक याद रख सकते हो कि ऐसी शक्ति जो एक रक्षक बन गया, सो विद्युत रक्षक हो गया बेसिकली। ऐसे आप क्या कर सकते हो, इसको याद रख सकते हो। सो ये एक इंडिजिनियस एक्सरसाइज है जिसके अंदर तीनों फॉर्मेट की indianarmy, indiannavy, indianairforce participate करती है, ठीक है। ये क्या करता है मैं आपको बता चुका हूं कि ये परफॉर्मेंस को इंप्रूव करेगा इंजन्स की। इंजन किसी भी टाइप का हो सकता है, इंजन किसी भी टाइप का हो सकता है, कितना भी पुराना हो सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इंजन को क्या करेगा, साथ के साथ में आपको क्या करेगा, उसको सोल्व करने की, फॉल्ट फाइंड करेगा होने से पहले, और कुछ आइडिया भी देगा कि कैसे आप रिपेयर कर सकते हो। सो विद्युत रक्षक के बारे में याद रखना, ये एक ऐसा रक्षक है, विद्युत रक्षक ऐसा रक्षक है जिसमें क्या है, पूरी शक्ति है इसके अंदर, क्या करने की, मॉनिटर करने की सब कुछ, और ऐसी शक्ति है कि इसको भारत शक्ति एक्सरसाइज के टाइम पे ही डिस्प्ले किया गया बाय दी indianarmy. अब चलते हैं अगले टॉपिक पे, और अगला टॉपिक हमारा देखो इस तरह के है, ये ये है विद्युत शक्ति, इस पे लिखा भी हुआ है यहाँ पे मेंशन है विद्युत शक्ति, एक विद्युत शक्ति, ये विद्युत शक्ति, विद्युत शक्ति। इससे क्या करेंगे, ये लैपटॉप पे इसको कनेक्ट कर दिया, यहाँ से सब कुछ मॉनिटर हो रहा है, सब कुछ मॉनिटर हो रहा है, बढ़िया तरीके से मॉनिटर हो रहा है, ठीक है। सो फोटो देख लीजिए, दिमाग में अपना एक इमेज बिठा लीजिए, और इमेज बिठाने के बाद ही आगे चलते हैं और ये पढ़ते हैं आज का तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक। सो अभी हाल ही में क्या हुआ है, एक पॉलिसी रिसर्च, पॉलिसी रिसर्च वाली एक रिपोर्ट पब्लिश करी है, ठीक है। सो वर्किंग रिपोर्ट है बेसिकली, इसको मैं बोलूंगा। सो ये वर्किंग पेपर है। So policy research working paper publish किया है किसने, वर्ल्ड बैंक की तरफ से। उसका जो टाइटल था वो था 250,000 डेमोक्रेसीज की, इतनी सारी डेमोक्रेसीज है। अब हम देखते हैं कि विलेज के अंदर, किसके अंदर, विलेज के अंदर क्या गवर्नमेंट का सीन है। मतलब कि इसको ध्यान से पढ़ियो, इसके बारे में मैं आपको एक छोटी सी कहानी बताने चला हूँ, ठीक है। अब क्या हुआ था 1992 में india के अंदर गांव में जो अभी पंचायत है, पंचायत का सरपंच बनता है, ये सब कुछ बनता है, ये पहले नहीं होता था, ठीक है। बहुत ज़्यादा अलग अलग कमेटीज पढ़ी, पॉलिटी के अंदर आप पढ़ोगे, पर अब ये न्यूज़ में क्यों आया है, क्योंकि 1992 के अंदर क्या हुआ था, एक ऐसा रेवोल्यूशन आया था कि 1992 के अंदर सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ था। क्या आया, अब इस अमेंडमेंट एक्ट की वजह से क्या हुआ, अमेंडमेंट एक्ट क्या होता है कि बेसिकली जब प्रेसिडेंट किसी एक्ट को साइन कर देता है तो वो एक अमेंडमेंट एक्ट बन जाता है। सो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के अंदर पार्ट 9 ऐड होता है कॉन्स्टिट्यूशन में, और उस पार्ट के अंदर क्या बताया है, ये पूरा का पूरा पार्ट किससे रिलेट करता है, Panchayati Raj institution, P R I, sorry हाँ, सो कहाँ पे था मैं, हाँ, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन। सो यहाँ पे आप क्या याद रखना है, आपको याद रखना है कि सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किससे रिलेटेड था, पंचायत से रिलेटेड था। पहली चीज ये याद रखनी है। सेवेंटी थ्री कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट की वजह से कौन सा एक्ट, कौन सा पार्ट ऐड हुआ कॉन्स्टिट्यूशन में, पार्ट नाइन्थ ऐड हुआ।
उसके बाद आर्टिकल कौन से है जो रिलेट करते हैं पंचायत के साथ? सो 243 से लेकर 243 ओ तक, ये सब कुछ पीपीटी पे लिखा हुआ है। 243 से लेकर 243 ओ तक जो आर्टिकल है वो रिलेट करते हैं पंचायत के साथ। अभी रिसेंट में क्या हुआ है कि वर्ल्ड बैंक ने बोला कि हम देखते हैं कि विलेज में गवर्नमेंट कैसी चली हुई है, ठीक है, उसके ऊपर रिसर्च करके, स्टडी करके एक पॉलिसी रिसर्च हुई और एक वर्किंग पेपर पब्लिश कर दिया गया बाय दी वर्ल्ड बैंक। इतनी सी बात है पूरी, बस और कुछ नहीं है, इस पूरे शीट पे इतना ही लिखा हुआ है। वर्ल्ड बैंक को स्टडी करना था गवर्नमेंट कैसी चल रही है विलेजेस में, इसीलिए उसको स्टडी करने के लिए india के सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट को स्टडी किया गया। और वर्ल्ड बैंक ने बताया कि बेसिकली जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है उसमें क्या-क्या आप ठीक कर सकते हो, क्या-क्या गलत कर सकते हो। मेरी तरफ से यहाँ से क्वेश्चन जो बन सकता है वो ये बन सकता है कि इस रिपोर्ट को, इस वर्किंग पेपर को किसने पब्लिश किया, तो वर्ल्ड बैंक ने पब्लिश किया। साथ के साथ में इसके बारे में याद रखना, सेवेंटी थ्री कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो किससे रिलेट करता है, पीआरआई से रिलेट करता है, ठीक है। और साथ के साथ में 1992 में आया था, पार्ट नाइन्थ है और आर्टिकल 243 और 243 से ओ तक। आगे चलते हैं, आगे आगे बताया गया रिपोर्ट्स की की फाइंडिंग देखते हैं। सो वर्ल्ड बैंक ने बोला कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में सबसे बड़ी कमी है फंड की। क्यों? क्योंकि पंचायत फंड के लिए निर्भर है। किसके ऊपर निर्भर है? स्टेट्स की ग्रांट के ऊपर निर्भर है कि स्टेट ही कोई ग्रांट हमें दे दे या कोई सेंटर ग्रांट दे दे, ठीक है। सो फंड उनको ठीक नहीं मिल रहा, फंड नहीं मिल रहा, पैसा नहीं मिल रहा, तो वो वहां से क्या हो रही है, गाँव, गाँव के लेवल में अच्छे से डेवलपमेंट नहीं हो पा रही। सो पहला सबसे बड़ा कारण वर्ल्ड बैंक ने जो बताया वो बताया कि इसका फंड का, सो लैक ऑफ फंड है। दूसरा जो इसने की फाइंडिंग्स में कमी बताई है वो बताई है कि लैक ऑफ फंक्शनरीज, कि काम करने वाले लोग भी कम है, ठीक है। ग्राम सभा की अगर मैं बात करूं तो ग्राम सभा में कम से कम 0.66% के हिसाब से लोग होने चाहिए, बट अभी कितने हैं, 0.33 हिसाब से लोग हैं। सो ये सब कुछ इसकी की फाइंडिंग्स है। की फाइंडिंग में बताया कि काम करने वाले लोग भी कम है, पैसा भी कम है। साथ के साथ में तीसरी कमी बताई है रिजर्वेशन की। तीसरी कमी बताई है effect of reservation. Effect of reservation क्या है कि आप हमें पता है कि अगर गांव में इलेक्शंस होते हैं तो ग्रास रूट लेवल पे भी इलेक्शंस होते हैं ना, तो वहां पे भी क्या होती है, एस सी एस टी को क्या हुआ है, रिजर्वेशन दी हुई है। अब इसी के साथ साथ वन बाई थर्ड रिजर्वेशन है वुमेन की। सो यहाँ पे ये वर्ल्ड बैंक ने सोचा है और ये वर्ल्ड बैंक की थिंकिंग है और ये वर्ल्ड बैंक ने ही ये रिपोर्ट पब्लिश करी है। सो वर्ल्ड बैंक के हिसाब से, अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ, सो वर्ल्ड बैंक के हिसाब से वर्ल्ड बैंक ने बोला है ड्यू टू रिजर्वेशन जो घर, जो परिवार अच्छे कैंडिडेट पब्लिश करते थे, जो अच्छे कैंडिडेट बनाते थे, वो कभी-कभी रिजर्वेशन के हिसाब से वो क्या करते हैं, कंपीट नहीं कर पाते, ठीक है। सो ये भी इन्होंने कारण बताया है। सो कुछ रिकमेंडेशन भी दी है। रिकमेंडेशन किया दी है, रिकमेंडेशन दी है कि जो ग्राम सभा है आप उसकी स्ट्रेंथ इंक्रीज करो। अगर ग्राम सभा की स्ट्रेंथ इंक्रीज होगी तो इसकी वजह से क्या होगा, जो ये लैक ऑफ फंक्शनरीज है ना, ये ओवरकम हो जाएंगे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे लगता है जो यहाँ पे रिकमेंडेशन दी गई है वो दी गई है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की। तो S H H, self help groups क्या है, ये वुमेन की एक ऑर्गेनाइजेशन है जो वुमेन के लिए क्या करती है, आवाज उठाती है, काम करती है और सब कुछ करती है। सो वर्ल्ड बैंक ने बोला कि सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो कि खुद एक ग्रास रूट लेवल पे काम करने वाला ग्रुप है, उसके साथ आप क्या करो, पंचायत की लिंकेज करा दो, कोऑर्डिनेट करा दो, ताकि क्या हो कि वुमेन भी एक्टिव से रोल प्ले करें, साथ के साथ पंचायत के साथ वो मिलके उनको क्या मिलेगी, उनकी स्ट्रेंथ इंक्रीज होगी, फंक्शनरीज भी इंक्रीज होंगे। सो बेसिकली ये क्या करेंगे, आपस में कोऑर्डिनेट करके यहाँ पे वुमेन के लिए भी अच्छा होगा, साथ के साथ में ये किसके अच्छा होगा, पंचायत के लिए भी अच्छा होगा, ठीक है। सो ये कुछ रिकमेंडेशन थी, ये कुछ की फाइंडिंग्स थी वर्ल्ड बैंक की तरफ से दी गई। बट जाने से पहले अगले टॉपिक पे एक बात जान लीजिए, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ बीस लाख पॉपुलेशन। जब हमने अडोप्ट किया था पंचायती राज इंस्टीट्यूशन तो हमने इसके अंदर तीन लेवल बनाए थे। सबसे ऊपर है जिला परिषद, जो कि किस पे है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। दूसरे नंबर पे हमारे पास आ जाती है पंचायत समिति, और तीसरे नंबर पे हमारे पास आती है ग्राम पंचायत, जो कि होती है गांव के लेवल पे, जो कि कहाँ पे होती है, गांव के लेवल पे होती है। बट एक चीज यहाँ पे याद रखना, अगर किसी स्टेट की पॉपुलेशन बीस लाख से कम है तो उस स्टेट में जो ये बीच वाला होता है ना समिति, वहां पे समिति नहीं होती, वहां पे सिर्फ पहला लेवल होता है और फिर दूसरा लेवल होता है, वहां पे तीसरा लेवल नहीं होता है, ठीक है। बस ये चीज याद रखना। इसी के साथ चलते हैं अगले, और आज देख लेते हैं हम अपना आज का लास्ट टॉपिक जो कि है मलावी को लेके। अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि मलावी के कैपिटल जो प्रेसिडेंट है उनकी क्या हो गया, मलावी के प्रेसिडेंट की रिसेंटली डेथ हो गई प्लेन क्रैश में, प्लेन क्रैश हो चुका था, ठीक है, एक माउंटेन से टकरा के उनकी क्या हो गया, डेथ हो गई, इसलिए कंट्री आ गई न्यूज़ में। अब ये तो नहीं पूछा जाएगा कि डेथ कैसे हुई, कहाँ हुई, कब हुई, नहीं पूछा जाएगा, बट मलावी आ गई है क्या न्यूज़ में। सो हम देख लेते हैं कि मलावी कहाँ पे है। सो सबसे पहले देखते हैं मलावी के बारे में। सो मलावी की बाउंड्री कंट्री सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर इस पूरे में से आ सकता है वो आ सकता है ये वाला, ये क्वेश्चन आ सकता है इसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मुझे जो ऐसा लगता है। सो जो ये कंट्री है इसकी तीन नेबरिंग कंट्रीज है, मतलब तीन कंट्री के बॉर्डर इसके साथ लगते हैं। पहली होगी जाम्बिया, दूसरी होती है मोजाम्बिक्यू, तीसरी होती है तंजानिया। सो ये तीन है, तीन है सिर्फ और सिर्फ इसके बारे में आप याद रखना। और ये कहाँ पे प्रेजेंट है, ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में प्रेजेंट है, आप देख पा रहे हो ये अफ्रीका का कॉन्टिनेंट है, वहाँ पे यहाँ पे ये मलावी प्रेजेंट है। कहाँ पे प्रेजेंट है, सॉरी यहाँ पे मलावी प्रेजेंट है। इस तरफ से जाम्बिया ने इसको बॉर्डर किया हुआ है, इस तरफ से तंजानिया ने किया हुआ है, और इस तरफ से किसने, मोजाम्बिक्यू हुआ है। जिम्बाब्वे जो है उससे कंफ्यूज मत होना, क्योंकि जो जिम्बाब्वे है, जिम्बाब्वे का बॉर्डर लगता है मोजाम्बिक्यू से, मलावा से नहीं, क्योंकि ये पूरा का पूरा क्या है, मोजाम्बिक्यू है, ठीक है। सो कंफ्यूज नहीं होना, तीन ही ऐसी कंट्रीज है जिसके बॉर्डर लगते हैं। अगर इसकी कैपिटल की मैं बात करूं तो इसकी कैपिटल है लिंग लिंगोवी। सो इसकी कैपिटल क्या है, लिंगोवी। अब अगर मैं यहाँ पर रिवर और लेक की बात करूँ, कंट्री का नाम क्या है, मलावी है। मलावी नाम की एक लेक भी मलावी कंट्री में से निकलती है। सो मलावी लेक क्या करती है, यहाँ से निकलती है। और अगर मैं लिंगोवी की बात करूं सो यहाँ पे जो ये इसकी कैपिटल है, कैपिटल के नाम पे ही एक रिवर भी है जो यहाँ पे है फेमस, ठीक है। सो इतना सा आप याद रख सकते हो। थोड़ी सी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी हुई है, ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये बेसिकली एक साउथ ईस्ट एशिया कंट्री है, लैंड लॉक्ड कंट्री है, याद रखना कोई भी ओशियन इसके साथ कनेक्ट नहीं हो रहा, ठीक है। तो इसी के साथ करते हैं क्लास को एंड पर जाने से पहले देख लीजिए आज का क्वेश्चन, ये मैं आपको अभी बता के हटा हूँ। Twenty twenty four is an international year of what, आपको बताना है 2024 is an international year of. ये पेपर में क्वेश्चन सीधा सीधा उठ के आएगा, बिल्कुल ऐसे ही आ जाएगा। कंफ्यूज करने के लिए क्या दे देंगे वो आपको, मिलेट्स दे देंगे। हमें पता है कि मिलेट्स तो 2023 का है क्या इंटरनेशनल ईयर। अब दे देंगे क्वांटम साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ये किसका है, कैमलाइट्स हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी। अब कंफ्यूज आप एआई में भी हो सकते हो कि क्या एआई तो नहीं है 2024 का इंटरनेशनल ईयर, तो आपको बताना है कि कौन सा है इंटरनेशनल ईयर। इसका आंसर इसी के साथ कल मिलता है कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ। तब तक stay safe, stay healthy, bye bye.